जय हिंद दोस्तों, मैं डॉक्टर ए के आज़ाद और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल Medical Dost। दोस्तों, आज के वीडियो में मैं उन हजरात के लिए एक बहुत ही बेहतरीन और तगड़ा नुस्खे के बारे में आपको जानकारी दूंगा, जिनकी टाइमिंग देखा जाए तो एक मिनट भी नहीं है और वो संभोग करने से पहले ही अपने मन में डर बना लेते हैं कि कहीं शीघ्र पतन ना हो जाए, कहीं उनका प्राइवेट पार्ट ढीला ना पड़ जाए, यानी कि दिल दिमाग में इतना ज़्यादा वो बैठा लेते हैं कि वो संभोग के नाम से डरने लगते हैं और उनकी संभोग से रुचि बिल्कुल ख़त्म हो जाती है और उनके स्पर्म काउंट भी नील हो जाते हैं और उनका वीर्य भी काफ़ी पतला हो जाता है। तो दोस्तों, इन तरह के हजरात के लिए इस वीडियो में जो मैं नुस्खा बताऊंगा, इस नुस्खों को मात्र तीन से चार दिन अगर आप इस्तेमाल कर लेते हैं तो आपकी टाइमिंग 25 मिनट हो जाती है। जी दोस्तों, आपने सही सुना। बस आपको इस वीडियो में अंत तक बने रहना है और साथ ही वीडियो को ध्यान से देखना है। अगर आप कोई भी स्टेप मिस्टेक कर देते हैं तो समझ लीजिए कि ये नुस्खा आपके ऊपर काम नहीं करेगा और आपको कोई फायदा नहीं मिलेगा। तो बस दोस्तों, वीडियो में बने रहें और वीडियो को जल्दी से लाइक कर दें, दोस्तों में शेयर कर दें। तो चलिए दोस्तों, उस नुस्खे की तरफ बढ़ते हैं। दोस्तों, इस नुस्खे में आपको पांच तरह की जड़ी बूटियां लेनी है। ये जड़ी बूटियां आपके नज़दीकी पंसारी स्टोर या आयुर्वेद स्टोर पे मिल जाती हैं। आपको पाउडर नहीं लेना है इन जड़ी बूटियों का, आपको साबुत जो दाने आते हैं यानी कि खड़े खड़े बीज लेने हैं, यानी कि आपको पीसा हुआ नहीं लेना है। दोस्तों, पीसा हुआ इसलिए नहीं लेना है क्योंकि पीसा हुआ कोई भी जड़ी बूटी में अगर मिक्सिंग कुछ कर देता है तो आप सही तरीके से पकड़ नहीं पाएंगे कि उसमें कुछ चीज़ मिक्स है या क्या है। लेकिन अगर आप साबुत लेते हैं यानी कि पूरा खड़ा बीज लेते हैं जड़ी बूटी का, तो उसे आप चेक कर सकते हैं कि उसमें क्या मिला हुआ है क्या नहीं मिला हुआ है। दोस्तों, नुस्खे के बताने से पहले मैं ये कहना चाहता हूं कि इस नुस्खे के इस्तेमाल करने से सबसे पहले आपके दिल दिमाग से वो डर निकल जाता है कि आपको कहीं शीघ्र पतन ना हो जाए, आपका प्राइवेट पार्ट कहीं ढीला ना पड़ जाए, यह आपके दिल दिमाग से निकल जाता है और आपके कॉन्फिडेंट लेवल काफी बढ़ जाता है इस नुस्खे से और आपका मन भी और दिल भी मजबूत हो जाता है, टाइमिंग आपकी इंक्रीज हो जाती है, आपके शरीर में टेस्टोस्टेरोन लेवल बूस्ट हो जाता है, अगर आपके बॉडी में लो लिबिडो की समस्या है तो वो भी ठीक हो जाती है, यानी कि आपको भरपूर प्लेजर देखने को मिलता है इस नुस्खे के इस्तेमाल करने के बाद। तो चलिए दोस्तों, ज्यादा देरी ना करते हुए नुस्खे के बारे में जानते हैं दोस्तों, लेकिन ध्यान से आप जान देखिएगा कि क्या-क्या मैं बता रहा हूं, कितनी मात्रा में आपको लेना है। तो दोस्तों, इस नुस्खे में आपको पांच जड़ी बूटियां लेना है, जैसे मैंने वीडियो के शुरू में बताया। आपको लेना है 25 ग्राम ईरानी Akrakaara लेना है 25 ग्राम, और 25 ग्राम आपको Salab panja लेना है। ये आसानी से आपके पंसारी के दुकान पे या आयुर्वेदिक स्टोर पे मिल जाते हैं। आपको खड़ा लेना है और बाद में उसे पाउडर बना कर इस्तेमाल करना है। आप ध्यान से सुने सारी जड़ी बूटियां, यानी कि दो जड़ी बूटियां हो गई, 25 ग्राम ईरानी Akrakaara, 25 ग्राम Salab panja और 25 ग्राम Desi gokharu आपको लेना है, और 25 ग्राम आपको Tulsi Ke Bij लेना है, और 25 ग्राम आपको Rumi mastagi लेना है। ये सारी चीजें आपको 25-25 ग्राम क्वांटिटी में ले लेना है। उसके बाद आप इसे घर पर लाएं और अच्छी तरह से इसे ओखली या मिक्सी में बा-, बारीक पीस लें, पाउडर बना लें। उसके बाद आपको क्या करना है दोस्तों, एक कांच की बोतल में इनका जो चूर्ण तैयार हुआ है रख लेना है। और आपको कैसे इस्तेमाल करना है ये भी मैं आपको बता देता हूं। आपको आधे चम्मच से थोड़ा सा ज्यादा ये पाउडर लेना है रात में खाना खाने के बाद, यानी कि अगर आप संभोग बनाना है एक घंटे बाद तो एक घंटे पहले आप ये आधे चम्मच से ज्यादा इस जड़ी बूटी को ले लें गुनगुने दूध से। ये ख्याल रखें कि दूध गुनगुना हो, ठंडा रहेगा तो फायदा नहीं करेगा। साथ ही आपको गाय का दूध इस्तेमाल करना है। गाय का दूध इस्तेमाल करते हैं तो बेस्ट रिजल्ट मिलता है। अगर भैंस का भी चाहें तो आप इस्तेमाल कर सकते हैं। तो सुबह शाम आधे चम्मच से ज्यादा इस जो पीसे हुए पाउडर जड़ी बूटियों के हैं, सुबह शाम आपको इस्तेमाल करना है, रात में खाना खाने के बाद और सुबह नाश्ता करने के आधे घंटे बाद। आप इसे दोस्तों तीन से चार दिन ही इस्तेमाल करते हैं तो आप देखेंगे कि आपके अंदर गजब का पावर आ गया है, स्टेमिना आपकी काफी ज्यादा बढ़ गई है। जो आप बिस्तर पे एक दो मिनट नहीं रुक पाते थे, आप चाला पच्चीस से तीस मिनट आसानी से टिके रहते हैं और आपके आ, दिल दिमाग से वो डर खत्म हो जाता है और आपके प्राइवेट पार्ट में हार्डनेस काफी ज्यादा रहता है दोस्तों, जैसे कि आप एक दो दिन भी उस हार्डनेस को महसूस कर सकते हैं। तो यही था दोस्तों नुस्खा। उम्मीद करता हूं इस नुस्खे को आप इस्तेमाल करके फायदा जरूर उठाएंगे और उसके बाद जैसा रिजल्ट मिले हमें कमेंट कर सकते हैं। तो बस दोस्तों आज की वीडियो में इतना ही, फिर मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ। तब तक के लिए हमें इजाजत दीजिए। अगर आप ये वीडियो हमारा यूट्यूब पे देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। अगर आप ये वीडियो फेसबुक पेज पे देख रहे हैं तो फेसबुक पेज को जरूर फॉलो करें।